Hello everyone, welcome to success with RAI ACADEMY. अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री जनजातीय आदिवासी न्याय महाअभियान को मंजूरी दी है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में प्रधानमंत्री जनमन योजना का नाम दिया गया है। तो इस वीडियो में ये योजना किसके लिए है, किस तरह से है और इसका क्या लाभ है, किस तरीके से लाभ मिलेगा, इन सभी पॉइंट्स को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, लेकिन हाँ, ये एक क्वेश्चन इस वीडियो से जरूर आ सकता है, क्योंकि जितनी भी भारत सरकार द्वारा योजनाएँ चलाई जाती हैं वो इम्पोर्टेंट होती हैं। तो इस योजना से भी एक क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए इस वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। अगर आपको इस वीडियो, वीडियो का पीडीएफ चाहिए होगा तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता दीजिएगा, मैं इसका वीडियो का, इस वीडियो का PDF Telegram channel success with RAI ACADEMY में अपलोड कर दूँगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर हम, अ, सबसे पहले जानते हैं कि किस तरीके से जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई, जिसमें 24,104 करोड़ रुपए, 24,104 करोड़ रुपए की जो ये योजना है उसको मंजूरी दी गई। अब इसमें यह भी जान लीजिए कि केंद्र सरकार 15,336 करोड़ रुपए देगी और राज्य सरकार इसमें देगी 8,768 करोड़ रुपए का योगदान दिया जाएगा। प्रधानमंत्री जनजातीय आदिवासी न्याय महाअभियान को इसमें मंजूरी दी गई है। इसके अंतर्गत देखिए टोटल 9 मंत्रालयों का इसमें, अ, भागीदारी रहेगी, जिसके माध्यम से 11 अहम क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा, जैसे आवास हो गया और आर्थिक विकास हो गया, सामाजिक विकास हो गया, इस तरीके की 11 जो अहम क्षेत्र हैं उन पर फोकस किया जाएगा और टोटल इसमें 9 मंत्रालय कार्य करेंगे। प्रधानमंत्री ने जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर खूंटी में, अ, इस अभियान की घोषणा की थी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट योजना बन गई है। आगे हम देखते हैं कि इसमें जो विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूहों के सामाजिक आर्थिक स्थितियों में सुधार के लिए प्रधानमंत्री ने इसको लॉन्च किया है, इस, अ, मिशन को शुरू किया गया है। यानी कि जो आपको पता होगा कि जो स-, जनजातीय स-, समुदाय हैं वो कहीं ना कहीं विकास से बहुत दूर होते हैं, उनमें शिक्षा का अभाव होता है, आर्थिक रूप से वो मजबूत नहीं होते हैं, सामाजिक तौर पर उनकी पहचान नहीं होती है, कई टेक्निकल चीज़ें उन्हें नहीं पता होती हैं, तो यानी कि समाज से कटे हुए होते हैं। इस बारे में, इस मिशन के बारे में बजट में भी घोषणा की गई थी। जो ते-, 2023-24 का बजट था उसमें भी इसकी घोषणा की गई थी। तो इसमें होगा क्या कि जो जनजातीय समूहों को इसमें फोकस किया जाएगा, जो लगभग 75 जनजातियां होंगी, उनका विकास किस तरीके से किया जाएगा? देखिए, सुरक्षित आवास, इसमें परिवार और बस्तियों को सुरक्षित आवास दिया जाएगा, स्वच्छ पेयजल दिया जाएगा, स्वच्छता पर फोकस किया जाएगा, शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण, बेहतर पहुँच बनाई जाएगी, सड़क, दूरसंचार कनेक्टिविटी और जो मनरेगा टाइप की योजनाएँ हैं उनको वहाँ पर चलाया जाएगा। तो अनुसूचित जनजातियों के विकास और कार्य योजना के तहत अगले तीन वर्षों में मिशन को लागू करने के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए की राशि बजट में आवंटित की गई थी। तो अब इसको लागू किया जाएगा, यानी कि खर्च किया जाएगा। ये एक अच्छा प्रावधान है। अगर हम बात करें 2011 के जनगणना की, तो उस समय एसटी जो जनजाति है, यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब है, जन अनुसूचित जाति है, उनकी जो संख्या थी वो दस दशमलव पैंतालीस करोड़ थी। और ये 18 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों, जिसमें अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है, वो भी इसमें शामिल है। लेकिन अब जब 2011 के बाद अगर हम 2019 और 2020 की रिपोर्ट की बात करें तो ये जो आंकड़ा है वो 11 करोड़ से ऊपर जा चुका है और इनकी जो भागीदारी है वो जनसंख्या में वो आठ दशमलव नौ प्रतिशत है। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप जरूर ध्यान में रखिएगा। इनका जो मेन फोकस है वो है कि किस तरीके से जो सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक विकास है वो किया जाए। जो इस योजना का जो मूल उद्देश्य है जनजातीय समूहों का किस तरीके से आर्थिक, सामाजिक और आर्थिक, सामाजिक और शैक्षणिक विकास किया जा सके। इसमें अब जो प्रधानमंत्री जनमन योजना है, जो केंद्रीय क्षेत्र और केंद्रीय प्रायोजित योजनाओं को मिलाकर है, उसमें जनजातीय मामलों के मंत्रालय सहित नौ मामलों मंत्रालयों के माध्यम से 11 महत्वपूर्ण क्षेत्रों को कवर किया गया है। अब ये क्षेत्र कौन-कौन से हैं वो हम देख लेते हैं। इसमें देखिए इस तरीके से चार्ट बनाया गया है कि क्रम संख्या, गतिविधि यानी कि किन-किन क्षेत्र में होगा, लाभार्थियों की संख्या और लागत मानदंड। जैसे पहले पे है पक्के मकानों का प्रावधान किया गया है, जिसके लाभार्थियों की संख्या है चार, लगभग पाँच लाख है और इसमें जो लागत का अनुमान लगाया गया है वो दो लाख चालीस हजार रुपए प्रति मकान पर लगाया गया है, यानी कि लगभग आप ढाई लाख मान सकते हैं। उसी तरीके से जो सड़क है, संपर्क मार्ग है, वो आठ हजार किलोमीटर का तैयार किया जाएगा और इसमें एक करोड़ प्रति किलोमीटर का खर्च आएगा। उसके बाद न, नल जल आपूर्ति हो गया, इस तरीके से है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद है सामुदायिक जल आपूर्ति, यानी कि जल किस तरीके से शुद्ध जल, पेयजल पहुंचाया जाए, दवा, फार्मेसी वगैरह का, छात्रवासों का निर्माण, छात्रावासों का छात्राओं के लिए, व्यावसायिक शिक्षा एवं कौशल का विकास किस तरीके से किया जाए, आंगनबाड़ी केंद्रों का निर्माण है इसमें, बहुउद्देशीय केंद्रों का निर्माण है और उसके बाद एच एच का ऊर्जाकरण यानी कि किस तरीके से कनेक्टिविटी को सुधारा जाए, सोलर ऑफ ग्रिड प्रणाली, सोलर के माध्यम से बिजली का उत्पादन किया जाए, सड़कों और एमपीसी में सौर प्रकाश यानी कि जो सोलर पैनल लगाए जाएं उससे लाइट मिले और वीडीवीके की स्थापना की जाए। तो ये कुछ क्षेत्र हैं जिन पर विकास फोकस किया जाएगा। और ग्यारहवां क्षेत्र है मोबाइल टावरों की स्थापना, जो तीन हज़ार गाँव में लगाया जाएगा और इसमें खर्च जो होगा वो कंपनी के हिसाब से आएगा। तो ये जितने भी दिए गए हैं ग्यारह क्षेत्र, उसके अलावा जो आयुष मंत्रालय है उसमें मौजूदा मानदंडों के अनुसार आयुष कल्याण केंद्र स्थापित करे जाएंगे और मोबाइल चिकित्सा इकाइयों के माध्यम से योजनाओं में बस्तियों तक आयुष सुविधाएं पहुंचाई जाएंगी। कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय इसमें कार्य करेगा ताकि युवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मिल सके। तो आपने समझा कि प्रधानमंत्री जनमन योजना क्या है। प्रधानमंत्री जनमन योजना आदिवा जनजातीय आदिवासियों के लिए है, अनुसूचित जनजाति के लिए है। उनका किस तरीके से शैक्षणिक, सामाजिक और आर्थिक विकास किया जाए, किन क्षेत्रों में किया जाए। तो ये योजना इंपॉर्टेंट हो गई है क्योंकि इसको 29 नवंबर को मंजूरी मिली है और 29 नवंबर के बाद से जितने भी एग्ज़ाम होंगे, वनडे एग्ज़ाम होंगे, उसमें ये इंपॉर्टेंट रहेगा। ये वीडियो कैसा लगा आपको और ये टॉपिक वाइज वीडियो कैसे रहेंगे, अगर मैं रेगुलर इसको करता हूँ तो ये ज़रूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।